नमस्कार, JBT ADHYATMA में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। बुध ग्रह को ग्रहों का राजकुमार कहा गया है। व्यापार, संचार और बुद्धि के ग्रह बुध मेष राशि में 31 मार्च को प्रवेश करने जा रहे हैं। इससे पहले बुध ग्रह 30 मार्च को मीन राशि में ही उदित हो जाएंगे। ऐसे में बुध जब मेष राशि में प्रवेश करेंगे तो उदित अवस्था में होंगे और मेष राशि में बुध का संयोग शुक्र और राहु से होगा। शुक्र और बुध मिलकर लक्ष्मी नारायण योग बनाएंगे। लेकिन jyotish शास्त्र में बुध और मंगल को विरोधी ग्रह माना गया है। मेष के स्वामी मंगल हैं और यहाँ बुध के आने से कई राशियों को लक्ष्मी नारायण योग का लाभ मिलेगा तो कुछ राशियों को प्रतिकूल परिणाम भी प्रदान करेंगे। इस कारण 31 मार्च से 21 अप्रैल तक रुपए, पैसे और करियर, कारोबार के मामले में परेशानी हो सकती है। तो आइए जानते हैं कौन सी हैं वो राशियां जिनके जीवन में आने वाली है परेशानी। मेष राशि। मेष राशि में ही बुध का गोचर होने जा रहा है, जिससे मेष राशि वालों के लिए 31 मार्च से 21 अप्रैल तक का समय काफी खर्चीला रहेगा। संभल कर खर्च करना होगा। इस समय में आपको निवेश भी समझदारी से करना चाहिए। बचत की कोशिश करें। वैसे नौकरी कारोबार में स्थिति सामान्य रहेगी, कमाई ठीक-ठाक बनी रहेगी। अनचाही यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती है। उधार और कर्ज देने से बचें। वृषभ राशि। बुध का मेष राशि में गोचर वृषभ राशि वालों के लिए मध्यम फलदायी रहेगा। इस दौरान धन का लेन देन करते समय सावधानी बरतें। मित्रों व सहकर्मियों को गोपनीय बातें बताने से बचें, अन्यथा आपके लिए परेशानी बढ़ जाएगी। कार्य क्षेत्र में परेशानी हो सकती है, इसीलिए केवल अपने काम पर ही ध्यान दें। गर्भवती महिलाएं इस समय अपनी सेहत का ध्यान रखें। इस अवधि में व्यापारी योजना बनाकर काम करें, लाभ प्राप्त होगा। कन्या राशि। बुध का गोचर कन्या राशि वालों के लिए मिश्रित फलदायी रहेगा। इस दौरान सावधानी से काम करें। निवेश की योजना इस दौरान ना बनाएं और अगर निवेश करना ही चाहते हैं तो एक बार घर वालों से सलाह अवश्य लें। बेवजह के खर्चों पर नियंत्रण रखें, अन्यथा जब आपको धन की जरूरत पड़ेगी तब कर्ज लेने की नौबत आ सकती है। परिजनों के साथ किसी भी तरह के वाद विवाद से बचें। इस दौरान बच्चों के स्वास्थ्य को लेकर चिंतित रह सकते हैं। मित्रों का सहयोग प्राप्त करेंगे। वृश्चिक राशि। मेष राशि में बुध का गोचर वृश्चिक राशि वालों के लिए कई चुनौतियां लेकर आएगा। इस दौरान आर्थिक मामलों में आपको उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। कर्ज लेने की स्थिति भी बन सकती है। अधिकारियों की वजह से मानसिक तनाव का सामना करना पड़ सकता है। नौकरी में बदलाव के योग बन रहे हैं। भाइयों में संपत्ति को लेकर विवाद हो सकता है। क्रोध पर नियंत्रण रखें। जीवन साथी के साथ मिलकर कोई नया बिजनेस शुरू कर सकते हैं। कुंभ राशि।
बुध का गोचर कुंभ राशि वालों के लिए उतार चढ़ाव वाला रहेगा। धोखाधड़ी से बचें। धन संबंधित मामलों में धोखा मिल सकता है। कार्य क्षेत्र में विरोधी आप पर हावी होने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप अपने काम में स्पष्टता बनाए रखें। माता के साथ मतभेद हो सकता है, जिसकी वजह से पारिवारिक माहौल भी अशांत रहेगा। संतान की वजह से परेशान रह सकते हैं। इस दौरान अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखें। नमस्कार।